हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे 10वीं बोर्ड के लिए जो मॉडल पेपर जारी किए गए हैं उनके सोल्यूशन के बारे में। ये अपने मैथ्स का मॉडल पेपर है। इससे पहले अपने साइंस, इंग्लिश, हिंदी, संस्कृत, एसएसटी इन सभी के मॉडल पेपर यहाँ पे आपको आई बटन पे क्लिक करते प्लेलिस्ट मिलेगी, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। 2024 में जो आपके बोर्ड एग्जाम होने वाला है बिल्कुल इसी पैटर्न पे आपके पेपर आने वाला है, ऐसा ही पेपर आने वाला है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन आपको मिलेंगे। अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलें, ठीक है ना। और इस चैनल पे आपको मैथ्स के, एसएसटी, साइंस सभी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, हर टाइप के क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है ना। समय आपके सवा तीन घंटे रहने वाला है, अस्सी नंबर का आपके पेपर होगा, बीस नंबर आपके विद्यालय से भेजे जाएंगे, ठीक है। ये विद्यार्थियों के लिए सामान्य निर्देश हैं जो आप जानते हैं, ठीक है ना। चलिए चलते हैं अपने खंड अ में, सेक्शन ए में, जिसमें आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला प्रश्न है अपने संख्याओं छियानवे और चार सौ चार का मसफ होगा। मसफ निकालने के लिए क्या करिए, ऐसे गुणनखंड करिए। छियानवे यहाँ लिखा, दो का भाग लगाइए, कितना हो गया, चार बार आठ बार अड़तालीस, दो का भाग चौबीस, ठीक है। भाग देते जाइए अभाज्य संख्या से जब तक जा रहा है तब तक, ठीक है ना। बारह, फिर ऐसे चला गया, ठीक है, छः दो तीन तीन लास्ट, ठीक है ना। अब इधर देते हैं चार सौ चार का, इसमें किसका दो का गया, दो जीरो दो, ठीक है। फिर से दो का गया, एक जीरो एक, अब इसमें एक जीरो एक का ही जाएगा, ठीक है। तो अब इन दोनों में मसब क्या आता है, जो दोनों के अंदर ही नंबर होता है वो कहलाता है मसब, ठीक है। तो दो इन इधर भी है, इधर भी है, और दो इधर भी है, इधर भी है, तो दो इंटू दो, तो मसब क्या हो गया अपना चार, ठीक है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा अपने, द ऑप्शन, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, यदि बहुपद x square minus two x minus पंद्रह के शून्य अंक ए एंड बी है तो a into b, a b पास में लिखा है, यानी शून्यांकों का गुणा पूछा है हमसे। तो शून्यांकों का गुणा क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, सी बटे ए, ठीक है, यही होता है सूत्र सी बटे ए। तो सी क्या है अपना, देखो सी है माइनस पंद्रह, लिख दो माइनस पंद्रह, और ए क्या है, एक्स के आगे कोई नहीं मतलब वन है, आगे लिख दो वन, तो हमने इसका भाग लगाया तो माइनस पंद्रह आंसर आया, ठीक है ना। ऑप्शन चेक करिए माइनस पंद्रह कौन से में है, ठीक है ना, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा अपना, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड के बाद है थर्ड क्वेश्चन, माध्य पता करना आपको, माध्य औसत माध्य निकालना। तो ये जितने भी नंबर है उन सबको जोड़ लो, ठीक है ना। तो जोड़ा तो पाँच और छः ग्यारह और पंद्रह और कितने बीस हो गए, बीस, और टोटल नंबर कितने हैं, टोटल नंबर है अपने पाँच, तो भाग लगा दीजिए, तो माध्य कितना आएगा अपने चार, ठीक है ना। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो गया इसके अंदर, स ऑप्शन करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, समीकरण दे रखा है, इसे संतुष्ट करने वाला युग्म कौन सा है। तो संतुष्ट का मतलब हुआ कि मैं इनमें से देखो ये जितने भी बॉक्स दे रखे हैं ना, इन सब में पहली वैल्यू एक्स की है और दूसरी वाई की है, पहला एक्स है दूसरा वाई, पहला एक्स दूसरा वाई, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा।
अब क्या करना अपने को पूछा है कि टू एक्स प्लस वाई बराबर छः बन जाए, तो यहाँ पे मैं एक्स की जगह क्या रखूं? देखो अगर मैं यहाँ एक रखूं फिर दो रखूं वाई की जगह तो नहीं बनेगा, चार ही बनेगा, ठीक है। अगर ये रखूं तो चार और एक पाँच बनेगा, अगर मैं ये रखता हूँ तो दो चार और दो छः बन जाएगा, ये बन जाएगा। तो ऑप्शन स कैसे, दो का दो लिखिए, एक्स क्योंकि दो है तो दो लिखिए यहाँ पे गुणा में प्लस, और वाई दो है दो लिखिए, तो ये चार प्लस दो बराबर छः बन रहा है, ठीक है ना। तो कौन सा ऑप्शन अपना, स ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पांचवा है कि यदि एपी का प्रथम पद छः और सार्व अंतर तीन हो तो एपी होगी। तो एपी क्या होगी, देखिए पहला पद छः है ना, फिर तीन तीन का गैप ले लीजिए, माइनस तो चांस ही नहीं, इधर माइनस वाला नंबर ही नहीं है तो ये तो दोनों कैंसिल हो गए। फिर इधर तीन छः नौ ये तो चल रहा है, लेकिन एपी का प्रथम पद है तो कौन सी एपी होगी अपने, छः नौ बारह पंद्रह, तो आसानी से अपने को मिल गया। ऑप्शन क्या हो जाएगा अपने, प्रथम पद छः है ना तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि ये तो तीन से शुरू हो रहा है, प्रथम पद अपना सिक्स है, इसमें अ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सी समरूपता की कसौटी नहीं है? देखिए तीन तो समरूपता की कसौटी है पर एक नहीं है, जो नहीं है ना वो ढूंढनी है आपको कि कौन सी नहीं है। तो ये जो डी ऑप्शन लिखा हुआ है ना, कौन भुजा भुजा, ये समरूपता की कसौटी नहीं है, बाकी ये तीनों समरूपता की कसौटियां है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा इस चीज का, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, बिंदु अपने पास ये बिंदु है और एक ये बिंदु है, ए बी के मध्य बिंदु होगा, ए बी का मध्य बिंदु क्या होगा? देखिए ये ए है, ये बी है, ये दे रखा चार कॉमा जीरो और ये दे रखा जीरो कॉमा चार, ठीक है। ये एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये वाई टू हो गया। अब क्या बोला है कि ए बी का मध्य बिंदु, मतलब ये जो लाइन है ना इसका ये मध्य बिंदु बताइए। तो मध्य बिंदु निकालने का सूत्र क्या होता है, X one plus X two बट्टे दो। तो देखिए ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, मतलब चार प्लस जीरो बट्टे दो बराबर दो, ठीक है। और दूसरे में भी क्या होगा, जीरो प्लस चार बट्टे दो बराबर दो, ठीक है। तो दोनों में दो दो आ रहा है, कौन सा ऑप्शन हो गया अपना, स ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है ना, स ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमसे पूछा एक त्रिभुज है, चलो त्रिभुज बनाते हैं, ठीक है ना। ये त्रिभुज है और त्रिभुज के अंदर बी पे नब्बे डिग्री दे रखा है, बी पे क्या है नब्बे डिग्री। अब ये चाहे आप यहाँ रखो यहाँ रखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ना है, ठीक है ना। अब रख दिया। अब बोला है कॉस ए तीन बट्टे पाँच। अब कॉस है ना, तो कॉस की वैल्यू कैसे रखेंगे, तो हमने कहा वापस यहाँ बनाता हूँ मैं डायग्राम, ये लो, ठीक है ना। ये बी इधर रखा, ठीक है, ए इधर रखा और सी इधर रखा, ये वैल्यू रखी। अब क्या बोला कॉस ए, तो हम जानते हैं एल ए एल लाल बट्टा के के ए कक्का, ठीक है ना।
अब इसमें देखिए यहाँ होता है साइन, फिर यहाँ होता है कॉस, यहाँ होता है सेक, ठीक है ना, सॉरी साइन कॉस टेन, ठीक है ना, साइन कॉस और टेन, ठीक है। अब कॉस है, कॉस यहाँ पे पड़ा, चलिए, ठीक है ना। कॉस में होता है क्या आपने, ये आधार और कर्ण होता है, तो ये आधार होगी ये भुजा जिसके वैल्यू होगी तीन, और कर्ण होगी ये भुजा, ठीक है ना, जिसकी वैल्यू होगी पाँच, ठीक है। तो ये समकोण त्रिभुज है, तो तीन है पाँच है, तो ये चार हो गया। अब हमसे पूछा क्या साइन ए बताओ, तो साइन ए में आता है लंब और कर्ण, ठीक है ना, क्या आता है लंब और कर्ण। तो साइन ए यही रहेगा, साइन ए तो ये लंब, लंब होगा सामने वाली भुजा और कर्ण होगी ये, तो लंब होगा अपने कितना चार और कर्ण होगा पाँच, तो चार बट्टे पाँच उत्तर, ठीक है ना। तो चार बट्टे पाँच ऑप्शन कौन सा हो जाएगा अपने, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। किसी मीनार की छाया उसकी ऊंचाई के बराबर हो तो सूर्य का उन्नयन कोण होगा। देखिए जब भी है ना ये छाया है ये ऊंचाई है, जब ये दोनों बराबर होते हैं तो ये हमें से 45 डिग्री कोण बनता है, ठीक है ना, तब ये दोनों बराबर होते हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन स करेक्ट हो गया, ठीक है ना। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। वर्ग अंतराल 10-15 का वर्ग चिन्ह होगा, तो देखिए इन दोनों को करिए जोड़, उच्च सीमा प्लस निम्न सीमा, कितना 25 है ना, 25 लिखिए और भाग दीजिए दो का, ठीक है ना। तो कितना 25 और 10 35, 35 का आधा होता है साढ़े सत्रह, तो अपने ऑप्शन स करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। किसी वृत्त के व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखा आपस में होती है, ये क्या है, वृत्त है, ठीक है ना, क्या है ये वृत्त है। अब इसकी व्यास, ये व्यास है इसका, इसके यहाँ टच होने वाला लाइन और यहाँ टच होने वाले लाइन, व्यास के टच होने वाली लाइन हमेशा क्या होगी, समांतर होगी, क्या होगी, समांतर। ऑप्शन ब करेक्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सात सेमी व्यास वाले एक घनाकार ब्लॉक के ऊपर अर्ध गोला रखा हुआ है, ठीक है, ये बॉक्स है एक, ठीक है ना, जो क्या है अपने सात सेमी है, ठीक है ना, सात सेमी बॉक्स है, और इसके ऊपर क्या रख दिया, एक घनाकार ब्लॉक रख दिया, ये ऐसे घन के आकार का, ठीक है ना, घनाकार अर्धगोला। चलो घन तो ये है, इसके ऊपर अर्धगोला रख दिया। अर्धगोला कैसा होता है, अर्धगोला होता है कुछ इस टाइप का, ये अर्धगोला, ठीक है, अर्धगोला रख दिया। अब अर्धगोले का अधिकतम व्यास हो सकता है। अब ध्यान दीजिए, ये यहाँ से यहाँ तक इतना टच कर सकता है हाईएस्ट तो, ठीक है, तो इसका व्यास पूरी लाइन हो सकता है ना, चांस तो है ना, तो हम बोलेंगे इसका सात ही होगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, अकरेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं, एक वृत्त के प्रत्येक चतुर्थांश के कोण का मान होता है। देखिए ये वृत्त है, इसमें चार चतुर्थांश बनते हैं, तो हर कितना होता है, सभी कितने नब्बे नब्बे के होते हैं, प्रत्येक जो चतुर्थांश होता है नब्बे डिग्री का होता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा करेक्ट, द ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं।
एक पासे को उछालने पर छह से बड़ा अंक आने की प्रायिकता बताइए। क्या चांस है कि छह से बड़ा अंक आ जाएगा? तो छह से बड़ा अंक कब आ सकता है अपने? छह से बड़ा अंक आने का कोई चांस नहीं, क्योंकि पासे के अंदर अंक कितने होते हैं अपने? छह हाईएस्ट होते हैं, ठीक है ना। तो छह से बड़ा कोई अंक नहीं, तो जीरो बट्टे छः तो जीरो हो गया, ठीक है ना, लिखने की जरूरत नहीं है, जीरो। अगला है समांतर श्रेणी जो अपने को दे रखी है, इसका ग्यारहवां पद क्या होगा? तो देखिए ग्यारहवां पद निकालते हैं। ए कितना अपना माइनस तीन, डी कितना अपना तो minus one upon two minus और उससे भी माइनस थ्री करो तो क्या होगा minus one upon two plus three कितना आएगा, टू एंड हाफ आएगा, ठीक है ना। तीन में से आधा कम कर दिया तो ढाई आ गया, ठीक है। इसका मतलब ढाई प्लस में, इसका मतलब ये प्लस में बढ़ रही है सीरीज, ठीक है ना। अब हमसे पूछा है ग्यारहवां पद, तो सूत्र क्या होता है ए ग्यारह बराबर ए प्लस, सॉरी ए ग्यारह लिख दिया, ए, ए प्लस दस डी, ठीक है ना, दस डी लिख दिया। अब ए का मान कितना है माइनस तीन प्लस दस का दस लिख दो, और डी का मान कितना आया था अभी ढाई, मतलब टू पॉइंट फाइव, ढाई हो गया। अब इन दोनों का गुणा किया तो हो गया पच्चीस, ठीक है। पच्चीस से अगर तीन माइनस कर दूं तो आ जाएगा अपने बाईस, तो बाईस है ऑप्शन, ऑप्शन पड़ा है बाईस अपने अ ऑप्शन, ठीक है ना। अगला देखते हैं क्वेश्चन, खाली जगह पूछी गई हमसे, ठीक है ना। पहला प्रश्न है कि ए पी तीन एक माइनस एक माइनस तीन का प्रथम पद और सार्वंतर होगा, तो प्रथम पद जो सबसे पहले लिखा वो हो गया तीन, ठीक है। सार्वंतर होता है ए टू, मतलब माइनस करना एक में से तीन को, तो कितना आ गया माइनस दो, तो अपने डी क्या हो जाएगा यहाँ माइनस दो, और ये कितना हो जाएगा तीन, ठीक है ना। अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कॉस स्क्वायर साठ प्लस साइन स्क्वायर साठ, इसकी वैल्यू कितनी होती है? कॉस स्क्वायर और साठ, साइन साठ स्क्वायर जोड़ने पे आता बच्चे अपने कितना आता एक आता वन, ठीक है ना, वन वैल्यू आएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, एक शंकु की ऊंचाई त्रिज्या, एक शंकु बना लेते हैं पहले, ये अपना एक शंकु है, ठीक है। इसकी त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या कितनी है छः सेंटीमीटर है, और ऊंचाई इसकी आठ सेंटीमीटर, ठीक है ना, ऊंचाई कितनी आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई ऐसे सीधे होती है, ठीक है। और तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई मतलब ये टेढ़ी वाली ऊंचाई बताऊं तो देखो शंकु है तो यहाँ नब्बे डिग्री कोण बनाएगा, ठीक है ना। तो ये छः हुआ, ये आठ हुआ, तो ये कितना हो गया दस हो जाएगा, ठीक है ना, पाइथागोरस प्रमेय से, तो यहाँ लिख देंगे दस सेंटीमीटर, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा इसका। अगला प्रश्न देखते हैं, नेक्स्ट है वर्गीकृत आंकड़ों का माध्यिक ज्ञात करने का सूत्र। जिस आंकड़े अपने को वर्गीकृत दे रखे हो तो हम कौन से सूत्र से इसका आंसर निकालेंगे? तो देखिए वर्गीकृत आंकड़े के लिए यहाँ लिखता हूं मैं, ठीक है, माध्य निकालने के लिए हम क्या लगाते हैं, कल्पित माध्य plus summation of F I D I upon बट्टे में समेशन ऑफ एफ आई, ठीक है ना, ये सूत्र अपने काम आता है। ठीक है, यहाँ पे डी आई क्या होता है आप अच्छे से जानते हैं, ठीक है ना, कल्पित माध्य से एक्स आई माइनस किया, माइनस किया जाता है, ठीक है ना। अगला देखते हैं क्या है, अ, उस प्रेक्षण का मान ज्ञात कीजिए जिसकी बारंबारता सबसे अधिक होती है, उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं बहुलक। क्या कहते हैं, बहुलक। ठीक है, अगला देखते हैं, घड़ी की मिनट की सुई एक मिनट में रचित कोण, मतलब देखिए टोटल कोण होता है 360, क्योंकि घड़ी गोल होती है 360 डिग्री बनता है, और 360 में टोटल है ना मिनट कितने चलते हैं, 60 मिनट चलती है, तो भाग दे दीजिए, जीरो जीरो कैंसिल, छः का इसमें गया, 36 में गया छः बार, तो 6 डिग्री का कोण बनाएगी, कितना बनाएगी, 6 डिग्री, ठीक है ना, यहाँ लिख देंगे 6 डिग्री। ठीक है, एक असंभव्य घटना की प्रायिकता, मतलब जो घटना हो ही नहीं सकती उसकी प्रायिकता 0 है। ठीक है, अगला देखते हैं, वेरी शॉर्ट टाइप है, 1260 के अभाज्य गुणनखंडों को घातांक के रूप में लिखिए, मतलब इसको घात के रूप में लिखिए। तो देखिए अभाज्य गुणनखंड करते हैं पहले तो 1260 का अगर भाग दो का दिया तो 630 आया, ठीक है, फिर दो का जा रहा है दे दो, तीन और एक और पाँच, तीन सौ पंद्रह, फिर जा रहा है, हाँ जा रहा है तीन का, तो अभी तक अभी तीन का जा रहा है, पहले दो का जा रहा था, तो अब कितनी बार गया, एक जीरो पाँच बार, फिर तीन, तीन से कितनी बार गया, ये गया अपने पैंतीस, ठीक है, और थर्टी फाइव को आगे करो डिवाइड, थर्टी फाइव हो जाएगा अपने फाइव से ही होगा, है ना, फाइव से सेवन टाइम सेवन, सेवन से ही होगा वन टाइम। अब देखिए यहाँ पे क्या नंबर आया है कि टू की पावर टू इंटू थ्री की power two into five into seven, ठीक है ना, इतना आया। ठीक है, तो इसमें हमसे तो क्या पूछा था, हमसे तो इतना ही पूछा था कि घातांक के रूप में लिखिए, तो आप सीधे ऐसे लिखते हैं two into three into five into seven, ठीक है ना, आंसर हो गया। फिर है ये बहुपद है, इसका एक शून्यांक जीरो है, इसका कहने का मतलब अगर two x square plus x plus k बराबर जीरो होगा, कब, जब x की जगह मैं कितना तीन लिख दूं, लो तीन यहाँ लिख दिया, ठीक है ना, तो यहाँ तीन का स्क्वायर किया तो कितना हो गया नौ, नौ में दो से किया तो अठारह, ठीक है, नौ दो अठारह, और इधर x है तो प्लस तीन बर प्लस के बराबर जीरो, अब ये दोनों ही प्लस है, ऐड हो गया, कितना बन गया इक्कीस, तो इसको उधर भेजूंगा तो के की वैल्यू माइनस इक्कीस, ठीक है ना, इस प्रकार से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नौ पेंसिल एक पेन का मूल्य चौपन है तो बीज गणितीय समीकरण में निरूपित करिए या बीज गणितीय समीकरण बनाइए। माना पेंसिल है एक्स, पेन है वाई, तो नौ पेन इंटू एक्स प्लस आठ पेंसिल, नौ पेंसिल होगी आठ पेन है ना, वाई बराबर चौपन, टोटल रुपये मिला के चौपन हो गए, ठीक है। ये इक्वेशन बन गई, ठीक है। अगला देखते हैं, अपने को बोल रखा है कि ए ई, ए ई कितना, ये तीन है, ये दो है और ये दो पॉइंट सात है, ठीक है ना, दो पॉइंट कितना है, सात है, दो पॉइंट सात। तो ये बताइए कि इसमें बी डी ये भुजा कितनी होगी, ठीक है ना, दो पॉइंट सात, ये बी डी कितनी होगी ये बताना है। तो इसका थेल्स थ्योरम क्या कहती है, अगर भुजाओं का अनुपात, क्यों, क्योंकि देखो दोनों भुजाएँ कौन, डी ई और बी सी, ये पड़ी डी ई और ये बी सी दोनों समांतर है। अगर दो भुजाएँ समांतर होती है तो उनकी जो भुजाओं का अनुपात होगा, अगर दो लाइनें समांतर है तो उनके भुजाओं का अनुपात आपस में समान होगा, ठीक है ना। कैसे, देखिए ए ई सी, ए ई बट्टे ई सी बराबर होगा किसके, ए डी, ए डी ऊपर लिखिए, नीचे लिखिए डी बी, ठीक है ना, डी बी। अब इनकी वैल्यू पुट कराइए, ठीक है। तो इसकी वैल्यू है ना क्या है, तीन बट्टे दो है, तीन बट्टे दो बराबर, और ए डी कितना है, ए डी अपने पास दो पॉइंट सात है और नीचे बी डी नहीं पता है, ठीक है, डी बी बोलो बी डी एक है, इन दोनों का गुणा करके तीन का भाग लगाना है। तो सत्ताईस का दो से गुणा किया चौपन, चौपन में तीन का भाग लगाना है, फाइव पॉइंट फोर चौपन हो गया और तीन का इसमें भाग लगाना है, तो अपने क्या आ जाएगी, डी बी, डी बी आ जाएगी, ठीक है। तो इसमें भाग लगाएं, कितनी बार चला जाएगा भाग, एक बार पूरा गया, ठीक है, और फिर बच जाएगा दो, ठीक है, आठ या चौबीस, ठीक है, वन पॉइंट एट आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि यूनिट ये सेंटीमीटर में दे रखी है तो पीछे लिख देंगे सेंटीमीटर, ये हो गया आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपने। नेक्स्ट प्रश्न है कि बिंदु है अपने पास P, ये ऐसे देखिए बिंदु दोनों ही प्लस के है ना, तो x पे गया वन टू थ्री और y पे गया वन टू थ्री फोर, तो पॉइंट है ना यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, मान लीजिए यहाँ। तो पूछा है x अक्ष से कितना दूर है, तो ये x अक्ष है ना, इससे कितना दूर है, तो वन टू थ्री फोर, मतलब ये फोर पॉइंट दूर है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। डिस्टेंस कितनी है इसकी, फोर, तो एक्स अक्ष से दूरी कितनी है, चार होगी, ठीक है। अगला देखिए, चौदह सेमी त्रिज्या के गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बताइए। चौदह सेमी त्रिज्या का एक गोला है, तो आपने कहा आर बराबर कितना हो गया, चौदह सेंटीमीटर, ठीक है। अब पूछा क्या हमसे कि आप बताइए गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बताइए, तो फॉर्मूला होता है पाई फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो वैल्यू पुट कराइए, चार इंटू बाईस बटे सात इंटू आर इंटू आर, ठीक है।
अब जो वैल्यू अपने पास है उसी से आंसर निकाल लेंगे, ठीक है, क्योंकि आर की वैल्यू अपने को यहाँ गिवन है तो मैं यहाँ फोर्टीन लिख देता हूँ आर की जगह, ठीक है ना, चौदह इंटू चौदह, ये कटा सात बार, ठीक है, और नीचे से कोई नंबर नहीं है जो ये काटे, ठीक है। अच्छा, अब देखिए इन दोनों का, इन तीनों का कर लेते हैं गुणा। जब हम इन तीनों का करेंगे गुणा तो इन दोनों का तो गुणा टोटल बनेगा अपने, वापस करते हैं एक बार, गुणा क्या बनेगा कि क्या था, चार इंटू बाईस बट्टे सात इंटू फोर्टीन इंटू फोर्टीन, है ना। इन दोनों को कैंसिल किया तो गया दो बार, ठीक है। अब इन दोनों का गुणा हो गया ट्वेंटी एट अट्ठाईस और इन दोनों का हो गया फोर्टी फोर। अब इनका गुणा हम करेंगे तो कितना आएगा, फोर्टी फोर इंटू ट्वेंटी एट, ठीक है। मल्टीप्लाई करिए, मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ चौक बत्तीस, हासिल के तीन, आठ चौक बत्तीस और तीन पैंतीस, थर्टी फाइव, और फिर चौवालीस का अट्ठासी आ जाएगा। तो जोड़ने से कितना आएगा अपने, ठीक है, मिल गया आंसर चौबीस चौंसठ बनेगा आंसर, ठीक है ना, चौबीस चौंसठ, ठीक है ना, इसका आंसर होगा चौबीस चौंसठ, क्योंकि क्षेत्रफल है सेंटीमीटर स्क्वायर। सूत्र याद रखना है क्या, फोर पाई आर स्क्वायर, खत्म, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, बेलन की ऊंचाई है ग्यारह सेंटीमीटर, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल आपको दे रखा है, तो बेलन के आधार की त्रिज्या पता करिए। तो पहले हमें निकालना पड़ेगा आधार की त्रिज्या, ठीक है ना, इस वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल से निकालनी पड़ेगी। तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल अपने को दे रखा कितना, नौ छः आठ, ठीक है ना। लेकिन इसका सूत्र क्या होता है, इसका सूत्र होता है अपने याद रखिएगा टू पाई आर एच, ठीक है। अब यहाँ पे अपने को क्या क्या गिवन है, ऊंचाई दे रखी है, आर एक पता नहीं, इधर से हम आर निकाल लेंगे, ठीक है। तो दो इंटू बाईस बट्टे सात इंटू आर का आर लिखिए इंटू एच, ऊंचाई कितना है ग्यारह इज इक्वल टू नौ सौ अड़सठ, ठीक है। अब आर इधर लिख दीजिए, नौ सौ अड़सठ इधर लिखा, इंटू सात नीचे था तो ऊपर गया, और इधर आ गया ग्यारह इंटू बाईस इंटू दो, ठीक है। अब इनको कट करते हैं, ठीक है। अब ग्यारह से ये नंबर पूरा कट रहा है, देखिए ग्यारह आठ अट्ठासी, ठीक है। एक बार मैं वापस पूरा नंबर लिख देता हूँ, क्या नंबर था आपने कि नाइन सिक्स एट और ऊपर इसके पास सेवन था, ठीक है ना। और नीचे कौन कौन था, एक तो ग्यारह था, एक बाईस था और एक दो था, ठीक है। अब इसको मैं अगर काटूं किससे, ग्यारह से, तो ग्यारह आठ अट्ठासी और छियानवे में आठ और बच गए तो ग्यारह आठ अट्ठासी, अट्ठासी बार गया। बाईस से इसको मैं काटूं तो गया चार बार, ठीक है। चार को इससे काटूं तो मैं गया दो बार, दो और सात ऊपर दो ही बचे हैं तो इनका हो जाएगा चौदह, ठीक है ना। तो इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी अपने इसमें, त्रिज्या त्रिज्या होगी चौदह सेंटीमीटर, ठीक है, बड़ा ही आसान था। अगला है चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पर साठ डिग्री का कोण अंतरित करता है, तो चाप की लंबाई, तो चाप की लंबाई का सूत्र होता है थीटे बटे तीन सौ साठ इंटू टू पाई आर, ठीक है ना। बाकी सारी वैल्यू दे रखी है, सिर्फ पुट ही करनी है अपने को, तो लिख देते हैं साठ बटे तीन सौ साठ इंटू दो इंटू बाईस बटे सात इंटू चौदह, ठीक है, कैंसिल हो गया दो, ठीक है, इधर आ गया जीरो से जीरो गया, ठीक है, और छः से ये छत्तीस छः बार गया, इसको काटा और तीन बार गया, और कोई नंबर नहीं कट रहा है तो इधर बच गया चौवालीस बट्टे तीन, ठीक है ना, इस प्रकार से बच गया, ठीक है। आप इसमें डिवाइड करना चाहें तो भी कर सकते हैं, नहीं तो क्यों हमसे पूछा गया था, लंबाई पूछा था ना, और सेंटीमीटर में, तो ये ऐसे सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। छः मीटर ऊंचा एक वृक्ष है, ठीक है, सॉरी खंबा है, जिसकी छाया इतनी गई है। लो ये खंबा है कितना, छः मीटर है, और इसकी छाया इधर चली गई टू रूट थ्री में, ठीक है। आपको पता नहीं है कोण कितना बन रहा है, तो हमने कहा बड़ा आसान है भाई, क्यों, क्योंकि जब इधर वाला कोण निकालना हो, ये दो चीज़ें दे रखी हो तो टेन लेते हैं हमेशा, हमने कहा लो लो टेन ले लो भाई, टेन थीटा कितना होगा कि ऊपर लिखिए छः और नीचे लिखिए दो रूट तीन, ठीक है। अब इसी नंबर को याद रखना, क्या, छः टू रूट थ्री। अब इस नंबर को काट दो, इससे कितनी बार गया, तीन बार, तो बच क्या गया तीन रूट थ्री। अब रूट थ्री नीचे नहीं रहना चाहिए, इसीलिए हारों का परिमेयकरण कीजिए, ठीक है। अब मल्टीप्लाई किया तो तीन का रूट तीन से किया तो थ्री रूट थ्री बन गया, और नीचे तीन का तीन से किया तो तीन बन गया, कैंसल, तो आया रूट थ्री। अब देखिए रूट थ्री किसके अंदर आता है, आपने कहा रूट थ्री आता है अपने टेन के अंदर ही आता है, ठीक है ना, सॉरी रूट थ्री टेन के अंदर तो आता है, लेकिन टेन के अंदर थीटा की वैल्यू क्या होती है वो हमको पता करनी है। थीटा की वैल्यू रूट थ्री आती है टेन सिक्सटी में, ठीक है ना, तो लिखेंगे टेन थीटा जो होगा रूट थ्री, तो यहाँ लिख देंगे हम सिक्सटी डिग्री, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो अपना एंगल था ना इधर बनने वाला, वो कितना साठ डिग्री होगा, ठीक है। बीस मीटर ऊंचे नदी के पुल से एक नाव का अवनमन कोण, देखिए ये नदी का एक पुल है, बीस मीटर ऊंचा है, ठीक है ना, बीस मीटर ऊंचा है। यहाँ से नदी का अवनमन कोण यहाँ बन रहा है अपने कितना, तीस डिग्री का कोण, ठीक है ना। अब ये पूछा है कि ये वाली दूरी बताइए, तो बड़ा ही आसान है, इसमें भी कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। वही सूत्र क्या, टेन लगेगा, टेन थर्टी, क्योंकि यहाँ थर्टी दे रखा है, टेन थर्टी होता है वन अपॉन रूट थ्री बराबर बीस अपने को हाइट दे रखी है, इसको मान लेते हैं एक्स क्रॉस मल्टीप्लाई करें, ये एक्स बराबर बीस रूट थ्री, ये आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। इस प्रकार से ये प्रश्न था। उसके बाद में जो खंड आपके ब शुरू होता है वो देखिए, जिसमें आपको पूछा गया है परिमेय संख्या, ठीक है ना। परिमेय संख्या सिद्ध करनी है, जिसमें रूट टू दे रखा है, इसको अपरिमेय संख्या तो ये होती है, तो इसको पहले परिमेय संख्या साबित करिए, फिर लास्ट में हम बोलेंगे यह अपरिमेय है। रीजन सिंपल सा आप जानते हैं, एक ही क्वेश्चन है इस चैप्टर से अपने बनने वाला, जिसमें अपरिमेय संख्या साबित करिए, साबित करिए है तो ये अपरिमेय, लेकिन साबित करना है इसको, ठीक है। फिर शून्यांकों की आपको जांच करनी है और उनके शून्यांकों के गुणनफल के बीच में ना संबंध स्थापित भी करना है, ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाएगा। फिर आपको हल करना है समीकरण निकाय को, ठीक है, विधि जो चाहे वो लगाओ आप, जब क्वेश्चन में बोला नहीं है तब, ठीक है। फिर अपने छठी प्रश्नावली से पूछा गया कि दर्शाइए कि ये ऐसी कंडीशन हो सकती है जब दो रेखाएं अपने समांतर होती हैं तो उनके भुजाओं का अनुपात है ना वो बराबर होता है, ठीक है ना। तो ये कर सकते हैं आप, दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। ये क्यों थोड़े बड़े क्वेश्चन है, इस स्क्रीन पे कर पाना थोड़ा मुश्किल है, वही रीज़न है, ठीक है ना। तो आप ये कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और ऐसे क्वेश्चन आपको हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, तो उसमें ये सारे क्वेश्चन आ जाएंगे, ठीक है ना, तो निश्चिंत रहिए, ठीक है। फिर बोला गया एक्स अक्ष पर कोई बिंदु है जो समदूरस्थ है, निकाल सकते हैं। इसमें आपको साइन ए और साइन सी का मान निकालना है, आठवीं प्रश्नावली से क्वेश्चन है ये, नवमीं से बड़े सिंपल से क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। ग्यारहवां प्रश्न बोला है कि सिद्ध कीजिए किसी वृत्त के व्यास के दो सिरों पर खींची गई स्पर्शिका हमेशा समांतर होती है, समांतर ही होती है, ठीक है ना। फिर बड़े क्वेश्चन, ये दो दो नंबर के क्वेश्चन है सारे जो पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना। बड़े सिंपल है, इसमें माध्यिक निकालना है आपको, ठीक है। आप जानते हो कि जो अपने स्टेटिस्टिक्स है, आंकड़े वाली सांख्यिकी की है, वो सबसे बड़ी प्रश्नावली सबसे ज़्यादा ग्यारह बारह नंबर की है, ठीक है ना। तो उसको अच्छे से तैयार कर लेना। फिर उसमें इस प्रकार के क्वेश्चन है, माध्यिक निकालना, ठीक है ना। पासे के बारे में क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है। फिर खंड आपका जो स शुरू होगा, इसमें आपको ऑप्शन में क्वेश्चन मिलेंगे। कहने का मतलब सोलहवां जो प्रश्न होगा वो आपके और में रहेगा। आप या तो इनका कल्पित माध्य विधि से समांतर माध्य निकाल लो, नहीं तो आप इनका माध्य निकाल सकते हैं, ठीक है, बाहर माध्यिक निकाल सकते हैं, ठीक है, दोनों दे रखे हैं। फिर अथवा में आपको पांचवें प्रश्नावली का क्वेश्चन दे रखा है, दोनों ही अथवा में सेम प्रश्नावली का क्वेश्चन आएंगे, ये भी है, ठीक है ना, ध्यान रखना इस चीज़ का भी, ठीक है। और जो अभी बड़े क्वेश्चन आए ना चैप्टर से, उसी चैप्टर से वापस बड़े क्वेश्चन आएंगे। अब ये सातवीं प्रश्नावली से आया तो सातवीं से ही आगे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर आपसे पूछा गया है सिद्ध कीजिए, ठीक है ना। उसके बाद में सेक्शन डी है जिसमें आपको जीवन काल पूछा है बिजली उपकरणों का, ठीक है। उसके अथवा में आपसे पूछा है माध्य पूछा, बारंबारता पूछ ली गई है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक संख्याओं का योग ये है, तो समीकरण चौथी प्रश्नावली से क्वेश्चन पूछे हैं। फिर लास्ट में जो क्वेश्चन पूछा ये अपने आठवीं प्रश्नावली से पूछा गया है, ठीक है ना। इस प्रकार से आपका पेपर रहने वाला है। कोई समस्या आए तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए तैयारी करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।